नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का competition Community में। इस वक्त पूरी दुनिया कोरोना वायरस से लड़ रही है। अलग अलग दुनिया की सरकारों की तरफ से अपने कंट्री में अलग अलग उपाय किए जा रहे हैं, लॉकडाउन किया जा रहा है और कोरोना वायरस से लड़ने के लिए भारत सरकार की तरफ से भी पूरे देश भर में लॉकडाउन किया गया है। हालांकि ये लॉकडाउन बहुत ज़रूरी था कोरोना वायरस से लड़ने के लिए, खुद के लिए, परिवारों के लिए, देश के लिए ये बहुत ज़रूरी उपाय था। लेकिन इस लॉकडाउन के बीच में अगर सबसे ज़्यादा किसी को तकलीफ हो रहा है तो उन परिवारों को हो रहा है जो डेली बेसिस पर जिनका इनकम था, डेली कमाते थे, डेली खाते थे, यानी कि कह लो गरीब मजदूर परिवारों को इससे बहुत दिक्कत हो रहा था। तो इसी के संदर्भ में केंद्र सरकार की तरफ से एक रिलीफ फंड जारी किया गया है एक लाख सत्तर हज़ार करोड़ का। जानेंगे इसके बारे में कौन-कौन से क्षेत्र के लोगों को इस फंड का डायरेक्ट लाभ मिलने वाला है। लेकिन उससे पहले अगर आप घर बैठे CGPSC की तैयारी करना चाहते हैं, खासकर वो लोग जो CGPSC की तैयारी करने का सोच रहे हैं या स्टार्ट करने वाले हैं, तो उनके लिए बेहतर अवसर है। हमारा मोबाइल कोर्स परचेज करें, हमारी वेबसाइट पर विजिट करें, अधिक जानकारी लें, डेमो लेक्चर्स दें। या वैसे भी बच्चे बहुत सारे ऐसे होते हैं जिनका कोचिंग जाते हैं, दो तीन सब्जेक्ट अच्छा हो जाता है, बाकी सब्जेक्ट वो अच्छा नहीं कर पाते, वो बच्चे भी हमारे इस मोबाइल कोर्स को परचेज करके घर बैठे बहुत आसानी से तैयारी कर सकते हैं। वो लोग जो ऑफिस जाते हैं, कोचिंग नहीं जा पाते, ऐसे लोग भी यहाँ पर प्रयोग कर सकते हो। हमारे मोबाइल कोर्स से जुड़कर आप वेबसाइट पर विजिट कर लें या फिर जो नंबर दिया हुआ है उस नंबर पर कांटेक्ट करके सारे मोबाइल कोर्स के बारे में जान सकते हो। हमारे यूट्यूब के प्लेलिस्ट में मोबाइल कोर्स से रिलेटेड उसके डेमो वीडियोस जो हैं वहाँ पर अवेलेबल हैं, उसे भी आप देख सकते हो। तो हम लोग बात कर रहे थे कि केंद्र सरकार द्वारा एक लाख सत्तर हज़ार करोड़ रुपए का रिलीफ फंड जारी किया गया है उन गरीब परिवारों के लिए जिनको इस कोरोना वायरस लॉकडाउन में सबसे ज़्यादा तकलीफ हो रहा था। तो कुल आठ बिंदुओं पर हम समझने की कोशिश करेंगे कि किनको किनको इस एक लाख सत्तर हज़ार करोड़ रुपए के रिलीफ फंड में सबसे ज़्यादा मदद मिलने वाला है। तो सबसे पहले पॉइंट पे मैं बात करता हूं यहाँ पर प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। इस योजना के तहत पूरे भारत में 80 करोड़ लोगों को डायरेक्ट फ़ायदा मिलने वाला है। इनको प्रत्येक महीने पाँच किलो चावल या फिर पाँच किलो गेहूं मिलेगा, वो भी बिल्कुल मुफ्त में। और प्रत्येक परिवार को यानी कि गरीब परिवारों को एक किलो दाल भी मिलेगा इस योजना के तहत, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। ये पीडीएस स्कीम के तहत में जो आपको मिला करता था अन्न, उससे अलग होगा, बिल्कुल मुफ्त में मिलेगा। इसके अलावा उज्ज्वला योजना की बात करें तो पूरे देश भर में आठ करोड़ महिलाओं को उज्ज्वला योजना के तहत में जो सिलेंडर मिला करता था वो बिल्कुल मुफ्त में मिलेगा आगामी तीन महीनों तक। तो ये सरकार का एक बहुत बड़ा स्टेप है, उज्ज्वला योजना कह लें या फिर प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत में जो मुफ्त में अन्न अनाज दिया जा रहा है उसकी बात कर लें, दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
आठ करोड़ परिवारों को मुफ्त में गैस दिया जाएगा, यानी कि आठ करोड़ महिलाओं को जो उज्ज्वला योजना के तहत में आते हैं उनको मुफ्त में गैस दिया जाएगा तीन महीने तक। इसके अलावा तीसरे पॉइंट पे अगर हम बात करें तो किसानों को प्रति माह दो हज़ार रुपये दिया जाएगा। जो आपका प्रधानमंत्री सम्मान निधि था, यानी कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि था, जिसके तहत में एक साल में किसानों को छः हज़ार रुपया दिया जा रहा था दो दो हज़ार रुपये के तीन किस्तों में, वो अब दो दो हज़ार रुपये प्रत्येक महीने इसी योजना के तहत में किसानों के बैंक अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफ़र किया जाएगा। और पहला किस्त जो है आपका आठ दशमलव सात लाख किसानों का, वो आपका अप्रैल के पहले सप्ताह में ही उन किसानों के बैंक अकाउंट में पैसा जो है वो ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो डायरेक्ट ट्रांसफ़र की भी सुविधा इस एक लाख सत्तर हज़ार करोड़ में किसानों के लिए किया गया है। चौथे पॉइंट पे अगर हम लोग बात करें तो मनरेगा मजदूरों के लिए जो पूरे देश भर में किसानों को प्रतिदिन एक सौ बयासी रुपया मिला करता था, छत्तीसगढ़ में एक सौ छिहत्तर रुपया था, जिसमें चौदह रुपये की वृद्धि की गई थी, जो कि मैंने पिछले छत्तीसगढ़ current affairs वाला वीडियो में बताया भी था। लेकिन अब एक सौ बयासी रुपया जो पूरे देश भर में मिला करता था उसे बढ़ाकर दो सौ दो रुपया कर दिया गया है, यानी कि मनरेगा मजदूरों को प्रतिदिन दो सौ दो रुपया मिलेगा। इस एक लाख सत्तर हज़ार रिलीफ फंड में मनरेगा मजदूरों के लिए भी यह व्यवस्था किया गया है। इसके अलावा जो मनरेगा मजदूर जिनकी उम्र हो चुकी है, यानी कि साठ वर्ष ऊपर पहुंच चुके हैं, जिनको पेंशन मिलता था, उनको प्रति महीने आने वाले तीन महीने तक हज़ार रुपये का पेंशन भी दिया जाएगा, ताकि वो सुचारू रूप से अपने घर परिवार को चला सकें। इसके अलावा जन धन खाता में बीस करोड़ महिलाओं को प्रत्येक महीने आने वाले तीन महीनों तक पाँच पाँच सौ रुपये ट्रांसफ़र किया जाएगा। फिर से सुन लीजिए, पांचवा पॉइंट है जन धन खाता के तहत में बीस करोड़ महिलाओं के अकाउंट में प्रत्येक महीना तीन महीनों तक पाँच पाँच सौ रुपये जो है वो ट्रांसफ़र किया जाएगा। इसके अलावा संगठित क्षेत्र के मजदूरों के लिए जो नौकरी दिया करते थे, जिनके कंपनी में सौ से कम मजदूर थे, उनका पीएफ का पेंशन में जो पैसा हिस्सा होता था उसका ट्वेंटी फोर परसेंट जो वहन है वो केंद्र सरकार करेगी। तो जो भी ये रिलीफ फंड है ना एक लाख सत्तर हज़ार करोड़ रुपए का, वो इन क्षेत्र के लोग जो परेशान थे कि हम क्या करेंगे, हम डेली बेसिस पे कमाते हैं, हम कैसे अपना घर चलाएंगे, तो सबसे बड़ी समस्या ये इक्कीस दिन में इनके साथ में होने वाला था। तो कहीं ना कहीं ये एक लाख सत्तर हज़ार करोड़ रुपए जो है इनकी समस्याओं को कहीं ना कहीं मरहम लगाएगा और ये कहीं ना कहीं अपनी जो घर परिवार है उसे अच्छे से चला सकेंगे। इसके अलावा अगर मैं बात करूं सातवें पॉइंट पर, तो पीएफ स्कीम रेगुलेशन में बदलाव किया गया है। बदलाव किस प्रकार से किया गया है, यानी कि आपका जो भी पीएफ का अकाउंट था उससे आप 75 परसेंट तक अपना पैसा निकाल सकते हैं या फिर तीन महीने का पैसा आप वहाँ से विड्रॉ कर सकते हो। इसके अलावा आठवें पॉइंट और आखिरी पॉइंट पे अगर मैं बात करूँ कि इस एक लाख सत्तर हज़ार करोड़ में आठवां महत्वपूर्ण पॉइंट क्या है, तो कंस्ट्रक्शन वर्कर वेलफेयर फंड के तहत मजदूरों के लिए इकतीस हज़ार करोड़ रुपए का व्यवस्था किया गया है। तो कहीं ना कहीं केंद्र सरकार का ये फोकस है कि जो असंगठित क्षेत्र के लोग हैं, जो मजदूर हैं, जो डेली बेसिस पे जिनका इनकम है, इस लॉकडाउन के समय में उनको तकलीफ ना हो, वो भूख से ना सोएं या फिर उनको किसी प्रकार से परेशानी ना हो, तो इसीलिए ये एक लाख सत्तर हज़ार करोड़ रुपए का जो है रिलीफ फंड जारी किया गया है और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इसकी जानकारी भी दी है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो अच्छा लगा होगा आपको। अपने दोस्तों तक शेयर करें, अगर वीडियोस अच्छे लगते हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आप चाहो तो हमारे मोबाइल कोर्स से फिर से एक बार बोल रहा हूँ, जुड़कर आसानी से तैयारी कर सकते हो। बाकी स्टडी मटेरियल भी अवेलेबल है हमारे वेबसाइट पर, test series भी अवेलेबल है, बहुत सारे test series वहाँ पर मुफ्त में भी अवेलेबल है, क्वेश्चन प्रैक्टिस पेपर। हमारे यूट्यूब के माध्यम से जुड़कर आप बहुत सारे वहाँ पर वीडियोस देख सकते हो, वीडियो लेक्चर्स वहाँ पर अवेलेबल हैं, MAINS PROGRAMME अवेलेबल है, तो वहाँ से जुड़कर भी आप अपनी संपूर्ण तैयारी को हमारे साथ कर सकते हो। इसीलिए जो भी इंपॉर्टेंट खबर है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर इंपॉर्टेंट है, अगर व्यक्तिगत तौर पर आपको जानना बहुत ज़रूरी है, तो इसी तरह से हम वीडियो बनाते रहेंगे। घर से ही आप भी घर में रहें, स्वस्थ रहें, खुद का और अपनों का ख्याल रखें। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you very much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।